हाई और मैं हूं रितिका और आज हम लोग बनाने वाले हैं पालक से दो रेसिपी एक तो हम लोग बनाएंगे पालक पनीर और दूसरा हम लोग बनाने वाले हैं पालक का चिल्ला तो जो हम लोग ये पालक पनीर बनाने वाले हैं ये बिना लहसन प्याज के बनेगा तो आप कोई ऐसा टाइम हो जिसमें लहसिन प्याज नहीं खाना है तो आप यह recipe ट्राई कर सकते हैं और दूसरा हम लोग बनाएंगे पालक का चिला बहुत ही अच्छा option है आपके breakfast के लिए, आपके dinner के लिए या फिर आप lunch box में भी इसको ले जा सकते हैं और बच्चे भी इसको बहुत पसंद करते हैं तो चलिए आज की सबसे पहली recipe पालक का चिला की recipe देख लेते हैं तो पालक का यह उत्तवब बनाने के लिए सबसे पहले हम पालक को अच्छे से धुल लेंगे और इसको बारी चोटा चोटा बिल्कुल कट कर लेंगे इसका बिसिकर हमें paste बनाना है तो इसको mixer jar में हमने रख लिया है और साथ ही हम पीस लेंगे इसके साथ मिर्ची अगर आपको पसंद है तो आप लहसन भी आड़ कर सकते हैं पालक का पेस्ट बन के बिल्कुल तयार है और इस टाइम पे आप हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा सूजी से टेक्च्चर भी अच्छा आएगा और एक थोड़ा कुरकुरा वाला टेस्ट आ जाता है उसका भी यूज कर सकते हैं तो यहां पे मैंने जो है यूज किया जो है सूजी चावल का आटा बेसन टमाटर और प्याच मिर्च को हमने पीस लिया था पालक के साथ और इन सब को हम अच्छे से मिला लेंगे और यहां पे मैट कर रही हूं नमक अपने स्वात के अनुसार थोड़ा सा रेड मिर्ची पाउडर यूज कर रही हूं आप अपने टेस्ट के हिसाप से यूज करिया अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मत यूज करिया आप स्किप करिये वो पाइट और यह देखिए यहां पे मैं सिर्फ एच चमच यूज कर रही हूं दही का द गया पर उसमें डाल दिया है तेल और तवा भी हमारा गरम हो चुका है और इस तरीके से जिस तरीके से हम नॉमली उत्तपम या चीला बनाते हैं बस बैटर को उठाना है और तवे पर डाल देना है कुछ इस तरीके से और हां अगर आपको लगता है कि आपको थोड़ा यहूं का आटा भी यूज कर सकते हैं तो यह देखिए हमारा चीला एक साइड से बहुत अच्छे से पक गया है तो इसको उठा के पलट दिया है गई जो हमने तड़का डाला हुआ था इसमें सरसों के तेल में राई का वो बहुत ही स्वादिस्त लगता है वो तड़का मत स जगे पे या बेसन का क्वांटिटी भी रख सकते हैं और इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा भी मिला सकते हैं उससे टेस्ट में कोई फरक नहीं पड़ेगा इनकेस आपके पास बेसन नहीं है तो आप गेहूं के आटे का भी यूज कर सकते हैं और यह देखिए इस तरीके के लिए रेस्ट पे रखेंगे तकरीबेन अगर आपके पास बहुत कम टाइम है तो आप 20 मिनट के लिए बैटर को रेस्ट दीजिए ही वो पार्ट में बोलना वापे बूल गई तो यहां में बोल रही हूं कि बैटर को रेस्ट जरूर दीजे और यह देखिए हमारा दूस तो आप यहीं के साथ एंजुआ आप लिए नॉधक कर रहे हैं दो ट्रा रहे हैं आप यहूँ भो जरूर कर सबसु अपना इक्सपीरेंस शेयर करा। तो चलिए आज की ये दूसरी रेसिपी स्टार्ट करते हैं पालक पनीर की रेसिपी वो भी बिना लहसन और प्याज के तो दिवाली का टाइम चल रहा है या फिर किसी भी टाइम में जब हमें नॉर्मली प्याज और लहसन नहीं खाना होता है तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं अब अपनी उपवास में भी ये रेसिपी खा सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी ये देखिए यहां पे मैंने ले लिया है पालक इसको पानी को पहले गरम कर लिया है पिर उसमें पालक को हमने डाल दिया है तकरीबन चार से पांच मिनट के लिए हम पालक आपाल देची, तक हम लोड़ को अखार को अच्छे से दकने थंडे पानी में या नॉमल पानी में आप इसको डाल दी जे यह चुक 1000 ऐह ना अच्छे से अली हम नॉमल पानी में ढाल दीके的 कि जाए तो आप थंडा आपानी भी ऐ। यूस्त्द कर सकते है तो इसको अच्छे से हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे नॉमल टेंपरेचर का और यह देखिए यहाँ पे हमने पानी को निकाल लिया है अब इसको नॉमल टेंपरेचर का होने देते हैं एकदम ठंडा होने देते हैं उसके बाद इसका एक पेस्ट बना लेंगे और यहां पे मैंने रख लिया है कढ़ाई को गयस पे इसमें डाल दिया है सरसो का तेल पालग पनीर आप घी में भी बना सकते हैं घी में पालग पनीर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ले लिया है मैंने यहाँ पे जीरा, मिर्ची और अद्रक और लहसन को हमने खल में कूच के ले लिया है लहसन यहाँ पे आप्शनल है और यहाँ पे हमने ले लिया है यह दही जिसको हमने अच्छे से बिल्कुल यह फैंट लिया है दही बहुत जादा खटी दही मत लीजेगा इस तरीके से हम दही को फेंट लेंगे और ये देखिए यहाँ पे हमने पालक का पेस्ट भी बना लिया जब भी आप लोग पालक पनीर बनाएए तो ट्राइ करिए कि पालक जो यूज़ कर रहे हैं वो एकदम फ्रेश लीजे तो पनीर बहुत ही अच्छा बनके तयार होता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोसेस तो यहाँ पे हमारा तेल भी अब गरम हो चुका है तो सबसे पहले इसमें जीरा का तड़का लगाते हैं और आज को हमने इस टाइम रखा हुआ है मिडियम उसके बाद यह लहसन और अद्रक जो हमने कूट के ले लिया है खल में वो यूज़ कर रही हूँ ध्यान रहे लहसन आप्शनल है आप इसको स्किप भी कर सकते हैं और रेड मिर्ची भी हमने इसमें डाल दिया इसको थोड चल्सका पकाने के बाद हम इसमें एक एकशमीरी मिर्च पाउडर एक अच्छी टाइर कालर के लिए और इसके बाद हम इसमें अइट करेंगे यह रखा हुआ हे तो गाईस जो तेस्ट है पालक पनीर में यह बहुत भी गथी अच्छा तेस्ट इसका आता है तो यह पार बो पालक पनीर बहुत ही लाजवाब बनेगा तो इस तरीके से हम इसको सब दही जो है हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे ये देखें कुछ इस तरीके से मिलाएंगे और ध्यान रहें हमें नमक इस टाइम पे नहीं आड़ करना है अभी क्योंकि उससे फिर दही का फटने का डर होता है तो हम इस तरीके से इसको पहले अच्छे से पकाएंगे तो दो से तीन मिनट पकाने के बाद हम इसमें आड़ कर रहे हैं ये कसूरी मेथी और कसूरी मेथी को हम अच्छे से इसमें मिला लेंगे ये देखें कुछ इस तरीके से हम इसको मिला ले तो आज को धीमा रखेंगे और थोड़ी साउधानी के साथ हम सारे पालक को कड़ाई में डाल देंगे और पालक एड़ करने के बाद हम इसको मेडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे ताकि पालक का जो कच्छापन बच्छा हुआ है वो चला जाए तो इस तरीके से ये देखिए हम इसको पकाएंगे और अब हम इसमें एड़ कर दे रहे हैं अपने स्वात के अनुसार नमक और नमक एड़ करने के बाद हम नमक को अच्छे से इसमें मिलाएंगे और ध्यान रहे है दीमी आज पे इसको हमें पकाना है अच्छे से जब तक कि ये जो पालक का हलका कच्छा पन है ये चला ना जाए तो ये देख रहे हैं आप पालक पनीर हमारा बहुत अच्छे से अब पक रहा है ये देखिए आप देख सकते हैं पालक पनीर अब अपना ये तेल भी छोड़ रहा है और अल्मॉस्ट हमारा ये पालक पनीर अब बनके र पालक पनीर अब बनके रड़ी है तो यह देखे इसको थोड़ा सा हमें और पकाने की जरूरत है उसके बाद हम इसमें लगाएंगे एक स्पेशल तड़का तो यह देखे हमारा ग्रेवी बहुत अच्छे से पक के रड़ी है तो सबसे लास्ट में हम इसमें अड़ कर रहे हैं अच्छे से हम इसको ग्रेवी के साथ अच्छे से मिलाएंगे कि पनीर जो है ग्रेवी के साथ बहुत अच्छे से मिल जाए यह देखिए कुछ इस तरीके से हम इसको मिलाएंगे तो चलिए अब गैस को बंद कर देते हैं और तयारी करते हैं तड़के की तो तड़के के लि और ध्यान रहें यह तड़का हमें सब करने के पहले लगाना है देखिए हमारा पालक पनीर बनके अब रेडी है बिल्कुल खाने के लिए तो आज हम यह पालक पनीर अपने डिनर में रोटी के साथ तो guys please यह recipe एक बार आप जरू try करिए और यकीन मानिये बिना प्याज लहसन के भी बहुत ही लाजवा पालक पनीर बनके तयार होगा तो guys please यह recipe आप जरू try करिएगा और हमें भी बतायेगा की कैसा लगा आपको यह recipe और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करिए थांक यू सो मच